राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और ankuran इंस्टीट्यूट में। हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज Mensuration का प्रैक्टिस। Mensuration की प्रैक्टिस ज्योमेट्री के बाद हम कर रहे हैं। ज्योमेट्री की सारी प्रैक्टिस हमने डाल दी है, सौ से कुछ ज़्यादा क्वेश्चन थे वो डाल दिए हैं, वो आप कर सकते हैं। इस तरह से हम सारे टॉपिक्स की प्रैक्टिस करेंगे जिससे आपको कोई भी परेशानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में नहीं होगी और अच्छे क्वेश्चंस भी हम इसी प्लेटफॉर्म पर डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। पहला क्वेश्चन आज का हमारा Mensuration में। Mensuration में हम टू डी ले रहे हैं, थ्री डी आपको पहले से पढ़ाया जा चुका है। प्रीवियस के जो भी क्वेश्चन है थ्री डी के वो आपको करवा दिए हैं। इसमें एक आध दो बीच में क्वेश्चन थ्री डी या ज्योमेट्री का आ जाता है तो वो आप कंसीडर कर लेना, क्योंकि बुक में जिस फ्लो में क्वेश्चन थे, जो जो क्वेश्चन टॉपिक में इंक्लूड थे, आ, हमने पीपीटी उसका कंप्लीट बना दिया है। तो स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन, और यहाँ से आपको फ़ायदा बहुत ज़्यादा ये होने वाला है कि आपकी जो फॉर्मूला ना याद कर पाने की जो आदत है ना, वो यहाँ पर बहुत जल्दी ख़त्म होने वाली है। लगभग सात लेक्चर इसके बनेंगे और सात लेक्चर में फॉर्मूले रिपीट होते रहेंगे और आपको वो फॉर्मूले याद हो जाएंगे। जो कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है वो बहुत ज़्यादा रिपीट होगा तो वो आपको याद हो जाएगा एग्जाम के हिसाब से। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। एक समबाहु त्रिभुज की माध्यिका की लंबाई, याद रखना ज्योमेट्री के हिसाब से किसी भी समबाहु त्रिभुज में माध्यिका बोले, लंब बोले, कोणार्धक बोले, लंबार्धक बोले, कुछ भी बोले, सभी एक ही होते हैं। तो वो माध्यिका की जगह क्या दे रहा है क्षेत्रफल के मामले में हमें लंब। एक समबाहु त्रिभुज उसने हमें दिया और समबाहु त्रिभुज में वो हमें बता रहा है कि वो लंब की बात कर रहा है, परपेंडिकुलर की बात कर रहा है। ये लंब दे रहा है कितना, तीन सेंटीमीटर दे रहा है। ये ए बी सी है, ये तीन सेंटीमीटर दे रहा है। और आपको पता होना चाहिए लंब या हाइट और कोई किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल में समबाहु त्रिभुज में होती है root three upon two A, भुजा का रूट तीन बटा दो गुना होती है। और ये कितना दे रहा है, वो तीन दे रहा है। तो ए कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा सिक्स बाय रूट थ्री। क्या जानना चाहता है, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल जानना चाहता है। और क्षेत्रफल का फॉर्मूला आप लोग ध्यान रखना root three upon four A square. ये कैसे आया, ये थ्योरी में आपको निकालना सिखाया है। अब ये होता है root three upon four, A की जगह कितना, ए स्क्वायर कितना, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, चार तीय बारह, बारह तीय छत्तीस, तो थ्री रूट थ्री हमारा आंसर बनेगा, three root three centimetre square. Three root three centimetre square मतलब ऑप्शन नंबर। इस तरह से निकालेंगे हम इसका एरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल है, अभी उसका फॉर्मूला लिखा और यही हरियाणा टीईटी ने सीधे सीधे पूछ लिया, root three upon four A square वर्ग इकाई इसका क्षेत्रफल होता है, सीधा सीधा वही पूछ लिया गया। अगले प्रश्न की तरफ चलें। एक समचतुर्भुज के विकर्णों की माप सोलह और तीस सेंटीमीटर है। समचतुर्भुज बहुत ही इंपॉर्टेंट डायग्राम हो जाता है जो रिपीटेटिवली पूछा जाता है।
तो याद रख लेंगे, याद हो जाएगा, रख क्या लेंगे, अपने आप याद हो जाएगा ये हमें। इसकी सारी साइड्स कितनी हो जाएंगी, सारी साइड्स हो जाएंगी इसकी ए। और इसमें जो हमें ध्यान रखना है, इसकी प्रॉपर्टीज़ में ध्यान रखना है, इसके विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर प्रतिच्छेद करते हैं और एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। ये दोनों चीज़ें ध्यान रखना है, इससे क्षेत्रफल भी आपके लिए आपको बहुत आसान हो जाएगा। अब चलते हैं, देखते हैं हम क्या बोल रहा है। विकर्णों की माप 16 और 30 है, 16 और 30 है, ये छोटा विकर्ण है तो इसे 16 मान लें, इसे 30 मान लेते हैं, तो आधा कितना बचेगा, 8 बचेगा। ये आधा कितना बचेगा, 15 बचेगा। अब क्या जानना चाहता है हमारे लिए, तो क्या हो गया, ए बी सी डी में से अगर हम देखें, इसे ओ मान लिया हमने, पी मान लिया। अगर ए पी डी को देखें तो ये इस तरह से कुछ बनेगा, एक 8 है, एक 15 है, इस तरह से बनेगा। इसे अगर आप सॉल्व करने जाओगे तो ये जो साइड है 90 डिग्री के सामने क्या होता है, कर्ण, कर्ण कितना आ जाएगा 8 और 15 से सॉल्व करने जाओगे तो आपको ये फेमस ट्रिपलेट पता है, इसे आप, आप के मान लो, तो के स्क्वायर बराबर क्या होगा, के स्क्वायर बराबर 15 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर। वैसे तो मन नहीं था लेकिन फिर भी ये 225 हो जाता है और ये कितना हो जाएगा 64। ये मन इसलिए नहीं था कि आप लोग अगर कॉपी पर करोगे तो ज़्यादा आप लोगों को याद रहेगा। तो के स्क्वायर कितना आ जाएगा 289, इसका दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या होता है 17। जिनको याद हो बहुत अच्छी बात है, के इज इक्वल टू सेवनटीन, जिनको नहीं हो वो आज से ध्यान रखना। के 17 आ गया, इसका परिमाप पूछ रहा है, 17 17 17 17, 17 चौक अड़सठ, अड़सठ इसका परिमाप आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। फोर के रिक्वायर्ड है, फोर के ये आ जाएगा 68। किसी समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल 105 सेंटीमीटर स्क्वायर है। समलंब चतुर्भुज क्या होता है, समलंब चतुर्भुज की प्रॉपर्टी ध्यान रखेंगे, ट्रपेजियम, इसमें आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं वो समानांतर होती हैं, पैरेलल होती हैं। उसका शीर्ष लंब 7 सेंटीमीटर है, इसका शीर्ष लंब ये 7 है, ये 7 सेंटीमीटर है। यदि समांतर भुजाओं में से एक भुजा दूसरी से 6 सेंटीमीटर अधिक है, ये अगर x है तो ये क्या होगी, x प्लस सिक्स होगी, तो लंबी भुजा की लंबाई क्या है। अब क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, क्षेत्रफल निकालते हैं आ, समलंब चतुर्भुज में आ, ए, आ, भुजाओं, समांतर भुजाओं का योग सम ऑफ पैरेलल साइड, इनको अगर ए बी सी डी लिखें तो हम बोलेंगे A D plus B C into height इसके बीच की एच। समांतर भुजाओं का योग गुणा उनके बीच की दूरी का आधा, ये होता है इसका क्षेत्रफल। समांतर भुजाओं का योग गुणा उनके बीच की दूरी का हाफ। और ये कितना दे रहा है वो, वो दे रहा है 105, और यहाँ कितना लिखा है 7। तो ए डी कितना, ये लिख लेते हैं x और x plus six, और यहाँ कितना हाइट कितना 7, और ये कितना 2, बराबर कितना 105। 7 से काटोगे पंद्रह सत्तर एक सौ पाँच, दो वहाँ जाएगा 30 हो जाएगा, तो टू एक्स प्लस सिक्स बराबर कितना हो गया 30, तो 6 वहाँ जाके घटेगा 24, 24 में इस 2 से भाग लगाओगे तो x कितना आ जाएगा 12। जब x 12 आ गया तो ये कितना हो जाएगा 18, और ये हो जाएगा 12। 18 हमारा answer option number D. CTET 2019 का क्वेश्चन है ये, जुलाई का। चलते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन, किसी चतुर्भुज का क्षेत्रफल 227.2 सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसके एक विकर्ण पर, अब देखो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा हमें, और थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा बना लेते हैं इसको, ये बना लिया। इसमें कुछ भी पैरेलल नहीं, कुछ भी कुछ भी नहीं है। वो बोल रहा है इसके एक विकर्ण पर, इसका एक विकर्ण बना लेते हैं अपन, कोई भी ये विकर्ण बना लिया, एक विकर्ण पर उसके सम्मुख शीर्ष से, इसके सामने शीर्ष ये है और इसके सामने शीर्ष ये है, सम्मुख शीर्ष से डाले गए लंबों की लंबाई, या दोनों शीर्ष से लंब डाल रहा है, एक से डालेगा, यहाँ से डाला उसने एक लंब और यहाँ से डाला दूसरा, एक लंब की लंबाई 7.2 दे रहा है और एक लंब की लंबाई 8.8 दे रहा है। अगर आप समझें तो ये चतुर्भुज दो त्रिभुजों से मिलकर बन रहा है, ए बी सी और ए सी डी। आप ध्यान से देखें, ए बी सी और ए सी डी। अब वो हमसे क्या पूछ रहा है, तो इस विकर्ण की लंबाई क्या है, इसकी लंबाई वो हमसे पूछ रहा है, और दे क्या रहा है, इसका क्षेत्रफल दे रहा है। और इसीलिए हमने बताया कि इन दोनों से मिलके बना है। अगर इन दोनों का क्षेत्रफल हम निकाल लें तो वो क्या होगा, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल होगा, और उसमें you, use किसका होगा, विकर्ण का। त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हो, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, one upon two base into height. अब दोनों में बेस क्या है, एसी है, तो अपन फॉर्मूला लिखने की कोशिश करते हैं, one upon two base into height, एक में कितना seven point two plus one upon two base वही एसी और height eight point eight is equal to कितना आ रहा है, दो सौ सत्ताईस दशमलव दो।
अब हम क्या करेंगे, एक बटा दो दोनों जगह, ए सी भी दोनों जगह बाहर निकालेंगे, अंदर क्या बचा सात दशमलव दो और आठ दशमलव आठ, ये दोनों जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा सोलह। तो एक बटा दो ए सी बाहर लिखा हमने, <clears throat> अंदर ये दोनों जोड़ के कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा, बराबर दो सौ सत्ताईस दशमलव दो। ये आठ बार कटेगा, आठ से हम इसे काटेंगे तो ए सी आ जाएगा हमारा, A C is equal to two two seven point two divided by eight. आठ से काटोगे आठ दूनी सोलह, बचेगा कितना छः, सड़सठ हो जाएगा, आठ आठ चौंसठ, बचेगा तीन बत्तीस हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस, twenty eight point four, twenty eight point four option number A, ये आंसर बनेगा हमारा। उम्मीद है ये आपको क्लियर होगा। सिर्फ एक कंसेप्ट का यूज किया है, त्रिभुज के क्षेत्रफल से ही हम चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालते हैं, जो हम सदियों से बोले आ रहे हैं। अब चलते हैं हम आगे। किसी आयताकार खेत के चारों ओर बाड़ लगाने का खर्च साढ़े सात रुपये मीटर की रेट से छः सौ रुपये बनता है। किसी किसान ने सोचा कि मैं अपने खेत के चारों तरफ एक बाड़ लगा देता हूँ, फेंसिंग कर देता हूँ। उस फेंसिंग का बाड़ लगाने का जो खर्च आया, चाहे मजदूरी माने, वायर का, रस्सी का, किसी का भी मान लें, वो बोल रहा है साढ़े सात रुपये एक मीटर का आया और इस तरह उसकी जेब से खर्च हुआ छः सौ रुपये। अब ये पूरी बाउंड्री के बराबर वो क्या कर रहा है, बाड़ लगा रहा है, छः सौ रुपये टोटल खर्च हुआ। और लंबाई बोल रहा है उसकी चौबीस है और चौड़ाई उसकी एक्स है। तो इस चौबीस में कितना, इस चौबीस में कितना, दो बार चौबीस पर खर्च करना पड़ेगा और दो बार एक्स पर, पूरी परिमाप पर खर्च करना पड़ेगा। तो खर्च कितना होगा, छः मीटर पर होगा साढ़े सात, बारह मीटर पर होगा प्रति मीटर, हाँ सॉरी प्रति एक मीटर पर होगा कितना, साढ़े सात रुपये, दो मीटर पे पंद्रह रुपये, तीन मीटर पे साढ़े बाईस, चार मीटर पे तीस। तो जितने मीटर उसका उतना किससे गुणा, साढ़े सात से गुणा करके हमें खर्चा आ रहा है। तो जितनी लंबाई होगी, लंबाई कितनी टोटल, इसकी बाउंड्री या परिमाप परिधि कितनी होती है, two of L plus B, L कितना चौबीस और बी कितना एक्स। ये लंबाई, इस लंबाई में साढ़े सात से गुणा करेंगे, हमारा आ जाएगा पूरा खर्च छह सौ रुपये। ये हटा दो आप, जीरो कर दो, पच्चीस से काट दो इसको, पच्चीस से काटना हो या सीधे पचहत्तर से, अच्छा पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ ही कर दो, डेढ़ सौ से काटोगे छः सौ को कितनी बार कटेगा, चार बार कटेगा, ये जीरो एज it is. अब चौबीस वहाँ जाके घटेगा तो x बराबर कितना बचेगा, चालीस में से चौबीस घटाओगे तो बचेगा सोलह, x is equal to क्या आ गया, सिक्सटीन आ गया, सीधे सीधे सोलह मीटर, ऑप्शन नंबर ए। ये भी दो हज़ार उन्नीस का ही पूछा गया क्वेश्चन है। चलते हैं अब आगे।
अगला क्वेश्चन, 80 मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार पार्क के अंदर अधिकतम क्षेत्रफल वाला एक वर्गाकार खेल का मैदान बनाया, खेल के मैदान का क्षेत्रफल क्या होगा? ये ऐसा कुछ वृत्ताकार मैदान है, वृत्ताकार पार्क है, इसके अंदर बनाया है उसने एक वर्गाकार मैदान। ये वर्गाकार मैदान बनाया। वर्गाकार मैदान तब बनेगा जब इसका जो विकर्ण होगा, इसका जो विकर्ण होगा वो कहाँ से गुजरेगा? केंद्र से। सबसे बड़ा विकर्ण वो लेकर चलेगा, तभी जो ग्राउंड होगा वो सबसे बड़ा बन जाएगा। सबसे बड़ा बन गया ये, दोनों विकर्ण सबसे बड़े होने चाहिए। तो यहाँ ये क्या है, व्यास कितना है 80, तो इसका व्यास भी कितना हो जाएगा 80। और वर्ग की भुजाएं कैसी होती हैं, बराबर होती हैं। वर्ग की भुजाएं बराबर होती है तो क्षेत्रफल निकालना है इसका। और ये विकर्ण कैसे निकालते हैं, 80 का वर्ग बराबर, या आप सीधे सीधे ध्यान रखना, वर्ग का जो विकर्ण होता है या समद्विबाहु त्रिभुज का जो विकर्ण होता, कर्ण होता है वो होता है भुजा का रूट टू गुना, भुजा का रूट टू गुना। ये समद्विबाहु समकोण त्रिभुज हो जाएगा, इसका विकर्ण भुजा का रूट टू गुना, या वर्ग में भी विकर्ण पर जाओगे रूट टू ए होता है। तो 80 ए रूट टू बराबर क्या हो जाएगा 80। तो यहाँ बहुत मोटा मोटा लिख लेते हैं, 40 रूट टू की जगह हम लिख लेते हैं ए इज इक्वल टू क्या लिख लें हम, 80 बाय रूट टू, सीधे यही लिख लेते हैं। क्षेत्रफल हमें निकालना है तो क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर मतलब 80 गुना 80 बटा दो, ये हो जाएगा 40, आठ चौक बत्तीस और दो जीरो, यूनिट मीटर स्क्वायर हो जाएगी, 3200 मीटर स्क्वायर। ज़्यादातर के आंसर ए इसलिए बन जाते हैं क्योंकि बुक के क्वेश्चन हैं, बुक वालों ने ए पर ही डाल दिया होगा। ज़रूरी नहीं कि आप इससे एक अंदाज़ा लगाने वाले हों कि नहीं आएगा तो हम ए पर ही तुक्का लगा देंगे और वो हमें देखकर लगा दोगे, तो हम इस, इसका एक जो तुक्का लगाओगे उसका प्रमोशन नहीं कर रहे हैं हम, और तुक्के का तो बिल्कुल भी नहीं करते क्योंकि हम सिखाते हैं। यदि ग्रिड में एक छोटा वर्ग चार वर्ग इकाई का है, इसमें एक जो ब्लॉक है वो चार यूनिट का है, तो वो हमसे पूछ रहा है तो ग्रिड पर बनाए गए आयत का परिमाप, ये आयत बनाया है उसने, इसमें कितने ब्लॉक आ रहे हैं, चार ब्लॉक ऊपर चार ब्लॉक नीचे, टोटल ब्लॉक कितने आठ, और कितने यूनिट का एक ब्लॉक चार का, आठ चौक कितने हो जाएंगे बत्तीस इकाई इसका क्षेत्रफल बन जाएगा, option number B. Total unit कितनी बनेंगी, चार और चार आठ, आठ यूनिट है, हर एक का क्षेत्रफल कितना चार, तो आठ चौक बत्तीस यूनिट इसका क्षेत्रफल हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है यदि एक बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का माप, ये देखो ज्योमेट्री से आ गया, अंतःकोण का माप, ठीक है, आपका रिवीजन हो जाएगा, माप 108 डिग्री है। प्रत्येक कैसे निकालते हैं? प्रत्येक निकालते हैं n minus two into one eighty upon n, और ये कितना दे रहा है 108। तो आप सॉल्व करेंगे, किससे काटेंगे? 18 से काटेंगे, 18 पंजे सॉरी अट्ठारह धाम एक सौ अस्सी, अठारह छक्के एक सौ आठ, फिर दो से कट जाएगा ये तीन बार, ये पांच बार, पांच से अंदर गुणा करेंगे फाइव एन माइनस टेन और ये हो जाएगा थ्री एन, थ्री एन यहाँ आके घटेगा टू एन और यहाँ कितना आ जाएगा दस, तो एन बराबर कितना आ जाएगा पाँच, भुजाओं की संख्या पाँच। अब देखते हैं क्या पूछा है, तो इसकी भुजाओं की संख्या कितनी है, आंसर है ऑप्शन नंबर ए पाँच। इजी क्वेश्चन था आप लोगों के लिए। दसवां question, A B C D एक चतुर्भुज है जिसमें बी डी बराबर चालीस सेंटीमीटर है, सम्मुख शीर्षों से बी डी पर खींचे गए लंबों की लंबाई सोलह तथा बारह है, तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल बताओ। कुछ भी अपन ले लें इसको, ये ले लिया, ये ए बी सी डी, यहाँ ये लंब हो जाएगा और यहाँ से ये लंब हो जाएगा। बी डी कितना है, बी से डी है चालीस, एक लंब की लंबाई कितना है बारह और एक की है सोलह। क्षेत्रफल निकालना है टोटल, और थोड़ी देर पहले हम सीख चुके हैं इसलिए हम इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे हैं। हम A B D plus B C D इसका क्षेत्रफल करेंगे, तो इसका क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, एक बटा दो आधार कितना चालीस और ऊंचाई कितना बारह, प्लस एक बटा दो आधार चालीस और ऊंचाई सोलह, ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा बीस, बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस और प्लस हो जाएगा ये सोलह दूनी बत्तीस, तीन सौ बीस, तीन सौ दो सौ पाँच सौ और चालीस और बीस साठ यूनिट स्क्वायर, पाँच सौ साठ यूनिट स्क्वायर इसका क्षेत्रफल हो जाएगा, पाँच सौ साठ, option number C. Simple question था, पीछे क्वेश्चन हम कर चुके हैं इसलिए। तार के दो टुकड़े और प्रत्येक की लंबाई पाँच पाँच हज़ार चौबीस सेंटीमीटर है। तार के एक टुकड़े को एक वर्ग तथा दूसरे से एक वृत्त बनाया जाता है। एक से बनाया वर्ग और एक से बनाया वृत्त, इसमें फोर ए बराबर कितना फाइव जीरो टू फोर, तो ए बराबर कितना five zero two four upon four.
ये हो जाएगा फोर। वहीं पर टू पाई आर बराबर कितना, फाइव जीरो टू फोर, तो आर बराबर कितना, five zero two four upon two pi. आपकी इच्छा है टू से आप इसे कैंसिल आउट कर सकते हैं, आपकी इच्छा है आप इसे फोर से कैंसिल आउट कर सकते हैं। अब हम चलते हैं आगे। अभी मोटा मोटा अपन ने ये निकाल लिया जो गिवन है उससे। वर्ग के क्षेत्रफल का वृत्त के क्षेत्रफल से अनुपात, वर्ग के क्षेत्रफल मतलब A square raise to pi R square, ऐसा वो हमसे बोल रहा है। तो अपन लिख के देखते हैं क्या बनता है। ए स्क्वायर का मतलब क्या होगा, five zero two four into five zero two four divided by four into four. उम्मीद है आप समझ गए, सीधे सीधे ए स्क्वायर करके अपन ने लिखा है। दूसरी तरफ लिखने में क्या आएगा, रेशियो फाइव, सॉरी पाई पहले लिखा जाएगा, पाई, फिर five zero two four into five zero two four raise to अनुपात, अनुपात नीचे क्या आएगा, टू पाई का स्क्वायर, मतलब टू पाई आएगा दो बार, two pi into two pi, pi से पाई कैंसिल आउट, दो दूनी चार, चार से ये चार कट जाएगा, ये तो दो बार है तो दोनों बार कट जाएगा। यहाँ क्या बचा, चार, चार यहाँ चला जाएगा, पाई यहाँ आ जाएगा, तो क्या बनेगा ratio, pi raise to four. और कैलकुलेशन में आपको इस तरह की कैलकुलेशन नहीं करनी है। आप सोचो अगर काट देते, इसको टू से कैंसिल करते, इसको फोर से करते, तो फिर से कैलकुलेशन यहाँ करनी पड़ती हमें। तो रेशियो जब फाइंड आउट करना हो तो हमें नहीं निकालना है, जल्दबाजी नहीं करनी। यहाँ हमने वेट किया कि आगे क्या पूछ रहा है। तो इस तरह से पाई रेस टू फोर अपना आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। यदि किसी आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 50 और 20 प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो इसका क्षेत्रफल कितने गुना बढ़ जाएगा। अब इसको हम, आ, दो तरीके से बता देते हैं, हालांकि उतनी ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी हम बता रहे हैं। आप एक तरीका फॉलो करके आगे चलेंगे। हमने अभी ले लिया कितना है आयताकार भूखंड का, हमने ले लिया अभी 100 है, ये 20 है और ये 10 है, ये लेकर चल लेते हैं। आगे बढ़ के कितना हो जाएगा, ये इसे बढ़ा रहा है, लंबाई को बढ़ा रहा है 50 प्रतिशत, मतलब कितना हो जाएगा ये 30 हो जाएगा, और चौड़ाई को बढ़ा रहा है वो बीस प्रतिशत, मतलब ये 12 हो जाएगा। पहले क्षेत्रफल कितना था 200, दोनों का गुणा करके एल इंटू बी, अब कितना हो जाएगा बारह तीय छत्तीस, तीन सौ साठ, तो दो सौ से तीन सौ साठ हो गया, मतलब बढ़ कितना गया एक सौ साठ, प्लस हो गया एक सौ साठ, कितने से दो सौ से, और ये बताना है प्रतिशत में, गुना सौ, दो से काटोगे कितना अस्सी, अस्सी प्रतिशत अपना आंसर है।
या दूसरा तरीका क्या, 80% का मतलब क्या होता है, 80%, अच्छा इसमें ये हम सॉरी परसेंट में नहीं बताना था, हमें सीधे सीधे फ्रैक्शन में बताना था, तो ये हो जाता बढ़ हो कितना गया, सीधे सीधे देख लेते कितना हो गया, 360 हो गया, कितने से 200 से कितने गुना हो गया, आ, 4 से काटोगे ये 9 बार, 4 से काटोगे ये 5 बार, तो एक सही चार बटा पाँच, एक सही चार बटा पाँच, या 80% कितना होता है, चार बटा पाँच होता है फ्रैक्शन में, तो एक था ही चार बटा पाँच और बढ़ जाएगा तो एक चार बटा पाँच ये हो जाएगा, एक चार बटा पाँच, ऑप्शन नंबर बी। या फिर हम सीधे परसेंटेज प्रतिशत वृद्धि निकालें तो आपको सिखाया है x plus y plus X Y upon hundred से हम परसेंटेज चेंज या क्षेत्रफल में परिवर्तन बता सकते हैं। ये कितना 50 और ये 20 प्लस दोनों बढ़ रहा है तो प्लस लिखा जाएगा, घटता तो उसके आगे माइनस लिख देते, पाँच दूनी दस, पचास और बीस सत्तर और दस अस्सी प्रतिशत। अस्सी प्रतिशत का मतलब क्या होता है, चार बटा पाँच, और एक पहले से था, बढ़ना है तो जो था वो रह गई, तो था कितना एक, और कितना आ गया चार बटा पाँच। ये सीधे इसलिए लिखा क्योंकि जब फ्रैक्शन हम समझाते हैं तब हम बताते हैं ये एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, और इसको लिखने का तरीका होता है one plus four by five. तो अब हमने सीधे क्या लिखा है, इसको इस तरह से लिखा है, तो ये अपना आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समचतुर्भुज के विकर्ण 10 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर हैं, इसका परिमाप है। अब वो क्षेत्रफल नहीं पूछ रहा है और उम्मीद है अब आप फ्लो में आने लगे हैं, आपको चीज़ें अब दिमाग में बैठने लगी हैं, आप समझ गए हैं 10 और 24 का मतलब क्या है। सर जो लंबवत की कहानी है उसमें छोटा विकर्ण 5 हो जाएगा, और अच्छा सुंदर सा बनाने की कोशिश करते हैं। ये है, ये 5 और 5 हो जाएगा नीचे, और ये 12 और 12 हो जाएगा। ये है, इसमें पाइथागोरस आप लगाओगे 5 12, तो ये कितना आ जाएगा 13। तो चारों जो भुजाएं हैं वो जोड़ोगे 13 13 13 और 13, 13 चौक बावन, fifty two, option number D अपना आंसर हो जाएगा। तो इजी क्वेश्चन है, ये भी समझ आ गया होगा। तेरहवां क्वेश्चन हो गया। अब चलते हैं अपन फोर्टीन्थ क्वेश्चन पर। दो लंबवृत्तीय शंकुओं की ऊंचाई का अनुपात, ऊंचाइयों का अनुपात पच्चीस चौंसठ है तथा उनके व्यासों का अनुपात रेडियस का रेशियो दे रहा है, उनके आयतनों का अनुपात बताना है।
चलते हैं अब देखते हैं जो कहानी बन रही है। दो लंबवृत्तीय शंकु, शंकु का आयतन होता क्या है, शंकु के आयतन का रेशियो लिखें पहले, one by three pi R one square H और one by three pi R two square H two, ये एच वन ले लेते हैं। वन बाय थ्री और पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, R one upon R two का स्क्वायर, उनके व्यासों का अनुपात चार बटा पाँच, लेकिन यहाँ तो व्यास टू आर होता है तो two R one upon two R two is equal to four is to five दे रहा है, तो वो एक्चुअली में किसका रेशियो दे रहा है, त्रिज्या का ही दे रहा है। तो यहाँ R one upon R two का इनका स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, सोलह बटा पच्चीस। फिर H one upon H two height का रेशियो कितना दे रहा है, पच्चीस बटा चौंसठ, तो पच्चीस ऊपर और चौंसठ नीचे। देखो कितना आ जाएगा, पच्चीस से पच्चीस, सोलह चौक चौंसठ, वन रेस टू फोर, एक अनुपाते चार, एक अनुपाते चार मतलब option number B, one raise to four. Easy लगा ये क्वेश्चन भी, बस देखना है और करना है। एक चार सेंटीमीटर भुजा वाले घन को एक सेंटीमीटर भुजा वाले घनों में काट दिया जाता है। ऐसे काटने के पश्चात पृष्ठीय क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि क्या होगी? देखो चार सेंटीमीटर भुजा वाले घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पहले सरफेस एरिया, पहले सरफेस एरिया अपन ने निकाला तो क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है सरफेस एरिया, पृष्ठीय क्षेत्रफल। एक घन में छह फलक होते हैं और हर एक फलक का क्षेत्रफल ए स्क्वायर होता है क्योंकि घन है, तो सभी का सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, छः गुना चार गुना चार, छः चौक चौबीस, चौबीस चौक छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर उसका पहले क्षेत्रफल था। अब हम चलें बाद में, अब बाद में क्या करेंगे हम, S A two surface area second, one centimetre, एक सेंटीमीटर भुजा है, एक सेंटीमीटर भुजा वाले घनों में काटा है तो एक घन का अपन निकालेंगे, वही क्या होगा, ये ए वन मान लिया, सिक्स ए टू स्क्वायर, लेकिन ऐसे कितने हैं, चार के कितने बनेंगे, कितने घन बनेंगे, चार के बनेंगे। अगर यूं सॉल्व करके देखा जाएगा, चार गुना चार सोलह, सोलह बनेंगे टोटल, तो ये यूं लिखा जाएगा छः और भुजा कितनी एक, और ऐसे कितने सोलह, तो सोलह छक्के कितना, सोलह छक्के छियानवे, कोई एरर की हमने बिल्कुल नहीं की, चेंज तो कुछ भी नहीं हो रहा है। इसका सरफेस एरिया भी कितना आ रहा है, छियानवे आ रहा है। एक मिनट और नज़र मार लेते हैं अपन इस पर। चार आ रहा है, छः चौक चौबीस, चौबीस चौक छियानवे होता है, बिल्कुल ठीक है। सिक्स ए स्क्वायर ए का कितना बनेगा, वन बनेगा, ए का बनेगा वन, और ऐसे कितने हो जाएंगे, सोलह हो जाएंगे टोटल। छः हर एक में काफ़ी सारा बढ़ेगा तो, क्योंकि जो साइड्स जो फेक फेसेस होते हैं, फलक होते हैं, वो अंदर रह जाते हैं उसमें। तो टोटल सरफेस एरिया जब हम निकालने जाएंगे तो वो कहानी कुछ अलग बनेगी उसकी। देखते हैं इसमें क्या दब रहा है, क्या छिप रहा है इसमें। Six A square A one हो जाएगा, ऐसे बनेंगे कितने, सोलह। पूरा ब्लॉक बनाएंगे, ऊपर से चार बाई चार का काटेंगे। अच्छा सोलह तो ऊपर ही बन जाएंगे, सोलह तो ऊपर बन जाएंगे, सोलह चौक चौंसठ, ये ब्लॉक बनेंगे चौंसठ, सॉरी ये ब्लॉक बनेंगे कितने, चौंसठ। फोर क्यूब ब्लॉक बनेंगे, चार सोलह सबसे ऊपर कितना बनेंगे, चार बाई चार में काटोगे तो सोलह ऊपर। अब लेयर कितनी बनेंगी, चार लेयर बनेंगी, सोलह चौक चौंसठ। तो जो नंबर ऑफ ब्लॉक्स होंगे वो कितने होंगे, चौंसठ होंगे। तो चौंसठ का छः गुना, चौंसठ का छः गुना, छः चौक चौबीस का चार, छः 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 छत्तीस, छत्तीस और दो, छत्तीस और दो अड़तीस, कितना हो गया, छियानवे से बढ़कर हो गया तीन सौ चौरासी। तीन सौ चौरासी हो गया। कितना बढ़ गया वो बताना है, प्रतिशत वृद्धि बताना है। तो देखो कितना बढ़ गया, तीन सौ चौरासी में से छियानवे घटाना है, चौदह में से छः जाएंगे, चौदह में से छः जाएंगे तो बचेगा आठ, फिर सत्रह में से नौ जाएगा तो बचेगा आठ, और यहाँ कितना बचेगा दो, और नीचे कितना छियानवे गुना कितना हो जाएगा ये सौ प्रतिशत में बताना है। तो ये परसेंटेज चेंज हो जाएगा हमारा, परसेंटेज चेंज छियानवे का तीन गुना होता है, तो ये आ जाएगा कितना प्रतिशत, तीन सौ प्रतिशत। कंसेप्ट में एरर नहीं करनी है, बस ध्यान रखना है अपन को। तो अपना आंसर बनेगा यहाँ पर तीन सौ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है एक शंकु आकार का तंबू नौ मीटर ऊंचा है। फिर से ये थ्री डी से क्वेश्चन आ गया है। नौ मीटर ऊंचा है, उसके आधार की त्रिज्या बारह से बारह मीटर है। इसको ढकने के लिए कैनवास का क्षेत्रफल बताना है। तो जो कैनवास कपड़ा जो लगेगा उसका क्षेत्रफल अपन को बताना है। मतलब अपन को क्या बताना है, लेटरल सरफेस एरिया बताना है। जो तिर्यक क्षेत्रफल है वो हमें बताना है। तो तिर्यक क्षेत्रफल कितना होता है, लेटरल सरफेस एरिया, तिर्यक क्षेत्रफल होता है पाई आर एल। अब ये एल तो है नहीं हमारे पास, तो एल कैसे निकालते हैं, तंबू इस तरह से बनता है, इसमें हाइट हमें कितना दे रहा है, 9 मीटर ऊंचा है, ये 9 मीटर दे रहा है और यहाँ की जो त्रिज्या है वो कितनी दे रहा है, वो दे रहा है हमें 12 और ये है हमारा एल। तो एल स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर बराबर हो जाएगा 12 का वर्ग मतलब 144 और 9 का वर्ग मतलब इक्यासी। तो एल स्क्वायर 225, 225 का वर्गमूल क्या हो जाएगा 15। तो लेटरल जो हाइट है वो कितनी आ गई हमारी 15। अब जाके ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, बस इतने के लिए क्वेश्चन दिया गया होगा। पाई बाईस बटा सात नहीं लिखना है क्योंकि पाई में ही आंसर वो दे रहा है। आर कितना है इसका, आर कितना है 12। देखो पाई में आंसर दे रहा है, इसका मतलब ये क्लियर है कि वो आपसे कैलकुलेशन चेक ना करवा के बस ये आप तंबू को समझते हैं नहीं समझते हैं वो ये पूछ रहा है। 12 एल कितना आ गया 15, 15 धाम एक सौ अस्सी, एक सौ पचास और तीस, एक सौ अस्सी पाई हमारा आंसर आ जाएगा, 180 पाई, ऑप्शन नंबर ए। अब चले हम आगे की तरफ, अगला क्वेश्चन देखें। एक समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाएं 7, 24 और 25 के अनुपात में यदि त्रिभुज का परिमाप 112 है, 112 है तो ये जो भुजाएं हैं इनका योग भी तो परिमाप होता है, योग ही परिमाप होता है। तो हम इनको अगर जोड़ें 25 यूनिट, 24 यूनिट और 7 यूनिट, 25 और 24 उनचास और 7 छप्पन यूनिट, छप्पन यूनिट हमें कितना बोल रहा है, छप्पन यूनिट बोल रहा है 112 सेंटीमीटर। तो एक यूनिट कितना आ जाएगा, एक यूनिट आ जाएगा 2 सेंटीमीटर, एक यूनिट 2 सेंटीमीटर आ गया। तो कर्ण की लंबाई, सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है समकोण त्रिभुज में, सबसे बड़ा 25 है, तो 25 यूनिट वो अपन से पूछ रहा है। तो 25 यूनिट क्या हो जाएगा, दोनों तरफ 25 से गुणा कर देंगे, यहाँ 2 गुणा 25 सेंटीमीटर मतलब 50 सेंटीमीटर। देखो ऑप्शन नंबर सी। अब पाइथागोरस का क्वेश्चन था, चाहे ज्योमेट्री में डालो या यहाँ पर डालो। एक वर्ग का परिमाप एक वृत्त की परिधि के बराबर है, ऐसा पीछे कर चुके हैं। यदि वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल one two one double zero है तो भुजा कितनी होगी, ए स्क्वायर बराबर 121 और दो जीरो, तो ए बराबर 121 का 11 और दो जीरो का एक जीरो, ये 110, तो सभी भुजाएं मिला के 110 होंगी। परिमाप कितना, आठ, फोर ए बराबर two pi R, four A कितना चार सौ चालीस, दो पाई की जगह बाईस बटा सात और आर, ये चवालीस, ये चवालीस कट जाएगा कितना दस, तो आर बराबर कितना आ जाएगा सत्तर। ये सात का यहाँ गुणा, आर बराबर आ जाएगा सत्तर। जब आर सत्तर आ गया हमारे पास, अब क्या जानना चाहता है, वृत्त का क्षेत्रफल जानना चाहता है और पाई में वो वैल्यू नहीं दे रहा है। ठीक है, पाई में नहीं दे रहा है तो अपन भी नहीं निकालेंगे।
पाई आर स्क्वायर, पाई की जगह कितना बाईस बटा सात, और ये पाई आर स्क्वायर सत्तर गुना सत्तर, ये आ जाएगा दस। पाई बाईस का सात गुना होता है एक सौ चौवन और दो जीरो, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर, पंद्रह हजार चार सौ centimetre, sorry metre square, metre में वो ले रहा है, हाँ मीटर में ही ले रहा है, तो ये हट जाएगा मीटर स्क्वायर। चलते हैं अब आगे। अगला क्वेश्चन उन्नीसवां क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, धातु के तीन घनों को पिघलाया जाता है जिनकी भुजाएं क्रमशः तीन, चार और पाँच हैं। क्या है ये? क्यूब हैं। क्यूब का वॉल्यूम कितना होता है? क्योंकि जब पिघलाएगा तो किसको पिघलाएगा? वो मटेरियल को पिघलाएगा, और मटेरियल का मतलब क्या होता है? वॉल्यूम या आयतन। तो वॉल्यूम हम पिघला रहा है, फिर इससे एक घन बना दिया जा रहा है, मिला के एक घन बना रहा है, सभी मिट्टी को मिला के या धातु को मिला के वो क्या बना रहा है? एक नया बना रहा है। तो देखें तीनों में है कितना, ए क्यूब कितना सत्ताईस, फिर ए क्यूब कितना सोलह, फिर सॉरी चौंसठ, फिर एक सौ पच्चीस। ये आप जोड़ दोगे पूरा कितना हो जाएगा दो सौ सोलह। ये ए क्यूब है, तो ए कितना आ जाएगा? ए आ जाएगा छः, छः आ जाएगा। फिर बना दिया जाता है नए घन की भुजा कितनी है छः। आयतन पूछता कितना हो जाएगा दो सौ सोलह, क्योंकि आयतन तो बदलेगा नहीं, जो मटेरियल है वो तो वही रहेगा, बस साइड का पूछेगा, अपन ने बता दिया छः। वो उसका विकर्ण भी पूछ सकता था, कुछ भी पूछ सकता था। लास्ट क्वेश्चन हमारा, यदि किसी आयत की लंबाई साठ प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो उसकी चौड़ाई में कितना प्रतिशत घटाया जाए कि उसका क्षेत्रफल वही रहे। मजे की बात है कि अपना जो थोड़ी देर पहले हमने रिलेशन पढ़ा था उसको यूज करने का टाइम आ गया। वो फाइनल चेंज क्या बोल रहा है, zero, x plus y plus X Y upon hundred. एक में चेंज कितना दे रहा है, साठ बढ़ रहा है, तो प्लस सिक्सटी लिखा, plus y as it is छोड़ दिया, साठ गुना वाई बटा सौ अपने आप माइनस में आ जाएगा, जो ये बताएगा कि ये घट रहा है, ये माइनस सिक्सटी आ जाएगा, माइनस सिक्सटी आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा और ये पाँच आ जाएगा। माइनस साठ यहाँ, पाँच एकम पाँच, पाँच और तीन आठ वाई, और नीचे कितना पाँच, चार से काटोगे ये दो बार, चार से काटोगे ये पंद्रह, पंद्रह पंजे पचहत्तर, पचहत्तर का आधा तो ये कम होगा साढ़े सैंतीस, माइनस का thirty seven one by two percent, और माइनस बता रहा है वो घट रहा है तो thirty seven one by two, सैंतीस एक बटा दो या साढ़े सैंतीस परसेंट अपना आंसर बनेगा। किसी भी तरह से हम इसे सॉल्व कर सकते थे, एज्यूम करके करना होता तो भी आप कर सकते थे। एज्यूम करके कैसे करते, आप मान लेते ये कितना है बीस और दस है, ये मान लेते। आगे वो क्या बोल रहा है, लंबाई साठ प्रतिशत बढ़ा दी जाए, बीस को साठ प्रतिशत बढ़ाएगा कितना हो जाएगा, बारह बढ़ेगा तो ये हो जाएगा बत्तीस, ये बत्तीस हो जाएगा और इसको मान लो x। अब दोनों का क्षेत्रफल कैसा है, बराबर है, तो इसका भी क्षेत्रफल कितना है, दो सौ है, तो बत्तीस गुना x बराबर दो सौ। आठ से काटोगे ये चार बार, आठ से काटोगे आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस, x बराबर कितना आ गया, पच्चीस बटा चार। तो जो चेंज होगा वो परसेंटेज चेंज निकाल लेंगे। दस से कितना बचा, पच्चीस बटा चार बचा बचा। परसेंटेज चेंज जब निकालने जाओगे तो वो पता चल जाएगा कितना बचा घट के, सैंतीस एक बटा दो प्रतिशत वो घट गया। इससे परसेंटेज चेंज निकाला जा सकता है। तो ये दोनों अप्रोच से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो ये थे हमारे Mensuration के फर्स्ट सेशन के क्वेश्चंस। उम्मीद है सारे सेशंस जब आप देखोगे तो आपको फॉर्मूले और इम्पोर्टेंट जो कंसेप्ट है, क्वेश्चंस के जो कंसेप्ट्स हैं वो आपको रिपीट हो होकर याद हो जाएंगे, तो आपको थ्योरी की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपको थ्योरी की ज़रूरत पड़ती है तो शायद अट्ठारह लेक्चर के आसपास Mensuration में बनते हैं, तो सारे क्वेश्चंस आप लोगों को यूट्यूब, जो लेक्चर्स हैं वो यूट्यूब पर प्रोवाइड करवाए गए हैं, तो आप वहाँ से उनको तैयार कर सकते हैं। थ्री डी की प्रैक्टिस हम करवा चुके हैं। तो फिलहाल इस सेशन में हम इतना ही रखेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। राम राम सभी को, thank you.